प्रियंका और प्रियंका के किचिन में आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है। आज हम जो डिश बनाने वाले हैं उसका नाम है दही के चटपटे आलू। तो चलिए चालू करते हैं इसको बनाना इसके लिए जो चीजें हमें चाहिए वो है बॉइल आलू, थोड़ा सा कड़ी पत्ता, शक्कर, चाट मसाला, खड़ी लाल मिर्च, थोड़ी सी कसूरी में थी और हमारे नॉमल जो मसाले हम यूज करते हैं हल्दी धनिया, मिर्ची, न तो आप आलू काट लिए, इसके बाद हम गैसान करेंगे, उसमें डालेंगे, थोड़ा सा ओई, और यूज कड़ी पत्ता हमने लिया है, इसको भी हम काट लेंगे, इसको ज़्यादा आपको बारिक करने की ज़रूत नहीं है, जब यह तेल गरम हो जाए, तो इसमें डालें आप एक चम्मच जीरा, थोड़ी सी राई, खड़ी लाल मिर्श, आप इसमें बिल्कुल अक्षी खड़ी लाल मिर्श डालें, इसको छोटा करने के ज़रूरत नहीं है अब हम इसमें डालेंगे, थोड़ी सी कसूरी में थी, बिल्कुल थोड़ी सी और ये सारे मसाले एक चमच धनिया पाउडर थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ी सी लाल मिर्श, थोड़ा धनिया ध्यान रखे कि ये जल ना पाए, अब हम इसमें डाल देंगे आलू ये थोड़ा आलू फ्राइ कर लें आप पहले क्योंकि ये अल्रेडी बॉइल है इसलिए बहुत जादा इसको पकाने की जरूरत नहीं है अब हम इसमें नमक डालेंगे अब ये आलू पूरे तरीके से पक चुके अब हम इसमें कड़ी पत्ता हमने इसलिए पहले नहीं डाला था क्योंकि उसका रंग काला हो जाता इसलिए आप थोड़ा सा एक ड्रॉप ओल डाल के आप इसको पहले भी डाल सकते हैं और ये कड़ी पत्ता आप डालते हैं जिससे इसका कलर सेम रहे और आप हम इसमें एड करेंगे दही आप दही को थोड़ा मिक्स कर लें आप चाहें तो इसे मिक्सी में भी फेट सकते हैं कि अधिये ध्यान रखे कि दही डालते समय फ्लेम बहुत लो होनी चाहिए वरना दही फट जाता है कि अधिये हमने डाला दही कि दही को हमें ज्यादा पकाना नहीं है और अब हम इसमें एड करेंगे चाट मसाला इसलिए हमने नमक कम डाला था पहले वाला नमक वाइट नमक जाए थोड़ा कम डालें क्योंकि चाट मसाले में भी नमक होता है और अब हम डालिंगे इसमें तकरीबन दो चमच शक्कर इसको आप कंटीनू हिलाते रहें तो यह हमारे दही के चटपटे आलू तयार हैं यह देखिए यह दही के चटपटे आलू तयार हैं तो यह हमारी डिश आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में प्लीज कमेंट करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें तक्यो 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 करें आलू